अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबके? आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। सो वेलकम बैक चैनल. तो जी जल्दी से vlog को स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे आज का vlog शेयर करने वाली हूँ आपसे मामा के घर घर से, क्योंकि मैं मामा के घर गई थी दस मुहर्रम को और vlog जो है वैसे आपको काफ़ी लेट मिल रहा है। ये मेरे कुछ व्लॉग्स पेंडिंग पे रह गए हैं तो मैंने सोचा कि मैं इनको जल्दी जल्दी से जो है ना शेयर कर देती हूँ। और मैंने जिस दिन मैं मामा के घर आई थी ना उस दिन मैंने कोई vlog नहीं शूट किया। तो ये नेक्स्ट डे है, मामा के साथ मैं गई थी बाज़ार में और आ, मेरी बहन भी साथ गई थी। तो बस थोड़ी बहुत जो चीज़ें मुझे चाहिए थी वो मैं लेके आई थी। तो मतलब ऐसी बस कुछ मुझे चाहिए था, कुछ घर की थोड़ी बहुत किचन की चीज़ें थी जो मुझे लग रहा था जैसे वो ज़रूरत है उनकी, तो फिर मैंने वो भी ले ली थी। तो बस यही छोटी मोटी चीज़ें लेने के लिए मैं आ गई थी। और ये मैंने लिए थे छोटे छोटे से वॉस, मुझे इतने प्यारे लग रहे थे। और हस्बैंड और मैं ना काफ़ी टाइम से देख भी रहे थे छोटे साइज़ के वॉस जिनको जो मतलब ना हाइट में ज़्यादा ना हो, तो कॉर्नर में रग लगाने थे, लेकिन वो उनकी हाइट हमेशा ज़्यादा ही मिलती थी। तो मुझे ये मिले तो मैं सोचा ले लेती हूँ। तो भी एक दो ली हूँ, देख एक दो मैंने लिए हैं, देखती हूँ कि हस्बैंड को अगर अच्छे लगेंगे तो फिर दोबारा आके यहीं से ले लेंगे। ये मैंने एक अपने लिए लिए थे ग्लास, और ये मुझे ना छन्नी एक लेनी थी, एक ये मुझे बॉल्स बड़े प्यारे लग रहे थे येलो कलर में, ये और भी बहुत से कलर्स में थे, रेड ग्रीन, लेकिन मुझे येलो कलर बहुत अट्रैक्ट कर रहा था। अच्छा, मैंने ये सबसे मज़े की चीज़ ली है चॉपर, और ये मैं अब यूज़ भी कर चुकी हूँ। जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो मैं इसको घर ला के यूज़ भी कर चुकी हूँ। बहुत ही यूज़फुल है ये और मतलब बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। आप लोग भी ज़रूर अगर आपके एरिया में हो ये अवेलेबल तो ज़रूर लें। और ये मैंने तो छोटे साइज़ के लिए ताकि मैं चेक करती हूँ कि ये मतलब यूज़फुल है भी कि नहीं, ये ऐसे ही बस गैजेट बना दिया है, लेकिन ये सच में बहुत अच्छा है। अगर मुझे लेना होगा तो मैं बड़े साइज़ का भी ज़रूर लूँगी। ये मुझे कुछ चाहिए थी अपने लिए, स्लीपर वगैरह चाहिए थी घर की, और कुछ वैसे मैंने थोड़ी सी एक मतलब आने जाने के लिए ले ली, और मुझे कुछ टॉवल वगैरह भी चाहिए था, और साथ में जो रुमाल होते हैं ना, साफ़ी होती है, जब पता नहीं आप पोना कहते हो या साफ़ी कहते हो, जो भी कहते हो, किचन में जो यूज़ होता है कपड़ा, वो भी मुझे चाहिए था रोटी वगैरह रखने के लिए। तो बस उस्मान के लिए छोटी सी मुझे एक कार मिल गई थी, ये मैंने ली थी। और ये कुछ हमने स्नैक्स ले लिए थे, ये मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं शुरू से। हम जब भी बाज़ार जाते हैं ना तो या तो शुरू में ले लेते हैं या आखिर में आते हुए वापसी पे ले लेते हैं। तो आपके वहाँ बाज़ारों में ऐसे कुछ मिलता है या नहीं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अच्छा, ये भी रात का टाइम है और बाज़ार से आने के बाद हमने पहले सोचा हुआ था कि आके हमने कुछ खुद नहीं बनाना, तो बाहर से ही हम ऑर्डर कर लेंगे। तो बस फिर अभी हमने ये बाहर से चीज़ें ऑर्डर की थी। ये हमारे पास ही एक फ्रेंड्स कैफ़े, वैसे हमारे घर के बहुत पास नहीं है, लेकिन ये कि घर पे जब भी मेरी आ, मतलब कज़न्स ने या मेरी बहन ने कुछ भी ऑर्डर करना हो तो वो अक्सर इसी कैफ़े से ऑर्डर कर लेते हैं। तो थोड़ा रीज़नेबल भी लगता है और जो है ना इनकी मतलब ये जो डिलीवरी वगैरह है वो भी इनको मतलब अच्छे से हमेशा मिल जाती है। तो बस अभी यहाँ पे हमने ऑर्डर किया था, थोड़ी सी हमने चीज़ें जो है ना मतलब एक चीज़ नहीं हमने सबके लिए ऑर्डर कर ली थी, हमने थोड़ी सी एक दो तीन वैरायटी रखी थी। तो विंग्स ऑर्डर किए हुए थे और साथ में पराठा रोल किया था, चिकन पराठा रोल, साथ में चिकन जिंगर बर्गर था।
साथ में अभी मेरी कज़न्स बैठ के भी कुछ ना कुछ सब खा पी रहे थे और गप्पे शप्पे लगा रहे थे। तो बस उस टाइम फिर हम लोग खाना शाना खा के फिर सो चुके थे और ये अभी नेक्स्ट डे है और मैं उठते ही सबसे पहले ना उस्मान को चेंज कर देती हूँ। जिस तरह से मैं घर पे चेंज करती थी ना, मैं उस्मान को वहाँ पे भी मामा के घर पे उस्मान को सबसे पहले चेंज कर दिया करती थी, क्योंकि जो मैं इसका नाइट सूट है ना जो उस्मान का, वो ऐसा है कि मतलब फुल स्लीव्स का है और फुल मतलब जैसे शॉर्ट्स होते हैं ना वैसे नहीं है, वो फुल ट्राउज़र है तो फुल साइज़ का, तो वो एसी में बड़ा अच्छा रहता है वो स्टफ़। और दिन में फिर थोड़ी गर्मी हो जाती है ना आजकल जैसे, तो वो फिर सही नहीं रहता, तो फिर इसलिए मैं सबसे पहले उसके कपड़े चेंज कर देती हूँ और ताकि वो ज़रा रिलैक्स हो जाए। तो यहाँ पे अभी ना मैं कुछ रात के जो मैंने कपड़े उस्मान के यहीं पे अंदर ही हैंग कर दिए थे, क्योंकि जो था कि कहीं बारिश वगैरह ना हो जाए, तो मैंने अंदर ही ला के हैंग कर दिए थे। कुछ इसके तीन चार सूट इकट्ठे हो गए थे, क्योंकि एक दो तो ऐसे थे जो मतलब इसने गंदे किए थे, बाकी दो तीन तो ऐसे थे जो इसने कल एक ही दिन में सारे गीले कर लिए। तो बस इसको पानी में जाने का इतना शौक़ हुआ हुआ है आजकल, पता नहीं शायद गर्मी की वजह से, लेकिन हालांकि जब मैं इसको नहलाने लगती हूँ तो बहुत ज़्यादा ना रोने लग जाता है। हालांकि पहले नहीं था रोता, लेकिन बस ये आजकल इसकी ये हैबिट बनी हुई है कि ये रोता है। और लेकिन पानी में जाके वैसे बहुत खुश होता है। और इसने तीन दफ़ा अपने जाके कपड़े गीले कर दिए और बस मुझे जो है ना चेंज करने पड़े। शुक्र है कि मैं कपड़े ज़्यादा ही लेके आई हुई थी और मैं हमेशा उस्मान के कपड़े जो है ना जहाँ पे भी जाऊँ एक एक्स्ट्रा दो तीन ज़रूर रखती हूँ ताकि मुझे ना प्रॉब्लम ना हो। तो बस अभी ये है नेक्स्ट डे, अच्छा नेक्स्ट डे नहीं है मतलब वही दिन है। और चेंज वगैरह करने के बाद उस्मान को मैंने कपड़े फ़ोल्ड किए थे। उसके बाद फिर मामा ने जो है वो नाश्ता बना रही थी और मामा ने ना बनाया हुआ था पालक गोश्त एक दिन पहले, तो बस फिर अभी हम उसी से नाश्ता कर रहे थे। उस्मान के लिए फ्राई एग था, साथ में छोटे सा उसके लिए भी पराठा था। और मामा के घर आओ और फिर मामा के घर मामा के हाथ का पराठा मिल जाना तो और क्या चाहिए होता है। सबसे मज़े की चीज़ जो होती है ना दुनिया में, सच में मामा के हाथ का खाना ही लगता है। तो ये हमें बाद में एक्चुअली में एहसास होता है, लेकिन जब बन रहा होता है हमारे लिए तब हमें एहसास नहीं होता, लेकिन जब नहीं ना मिलता फिर हमें एहसास होता है। खैर तो फिर अभी यहाँ पे जी खाना शाना खाने के बाद, नाश्ता करने के बाद उस्मान जो है वो लग गया था अपने काम पे। उसका यही काम है यहाँ पे, मतलब उसको अब टॉयज़ वगैरह इतना अट्रैक्ट नहीं करते जितना कि ये जितनी भी मतलब ये जो घर की चीज़ें होती हैं ना ये अट्रैक्ट कर रही होती हैं, बस उन्हीं के साथ वो खेल रहा होता है पूरा दिन। तो बस अभी मैं आ गई थी यहाँ पे दोपहर के टाइम, दोपहर के टाइम बल्कि थोड़ा टाइम ज़्यादा ही था क्योंकि नाश्ता लेट है ना, तो थोड़ा सा खाना भी लेट ही बनता है। तो मैं आ गई थी किचन में क्योंकि मैंने आज मामा से कहा था कि जो खाना बना है वो मैं बनाती हूँ, ताकि ना थोड़ा सा स्पाइसेस मैं अपने हिसाब से थोड़ा सा कम रख लूँगी ताकि उस्मान भी आराम से खा ले, क्योंकि उस्मान हमारे घर पे आपको पता है ना कि थोड़े से स्पाइसेस कम होते हैं, तो उस्मान बड़े शौक़ से आराम से खाना खा लेता है, उसको आदत होगी हुई है स्पाइसेस कम लेने की। तो मैं फिर सोच रही थी कि मैं यहाँ पे भी थोड़ा सा ना अपने अकॉर्डिंग बना लेती हूँ ताकि मिर्चें कम हो जाएंगी तो फिर वो आराम से खा लेगा। तो बस अभी ना मैंने क्या किया, सबसे पहले मम्मा ने गोश्त वगैरह सुबह ही मतलब निकाल के वॉश वगैरह करके रखा हुआ था, डीफ्रोस्ट कर दिया था।
और मैंने क्या किया अभी यहाँ पे ऑयल में गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लिया कलर चेंज होने तक और मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था और साथ में यहाँ पे मैंने इसमें हल्दी भी डाल दी। अच्छा गोश्त फ्राई करने से पहले ना मैंने इसमें प्याज ब्राउन करके उसको सेपरेट कर लिया था और टमाटर के साथ मैंने उसको, उसका पेस्ट बना लिया। अभी मैं आपको वही दिखा रही थी चॉपर में। यहाँ पे मैंने जो साबुत गरम मसाले होते हैं वो डाल दिए जिसमें थे दालचीनी थी, ज़ीरा था, काला ज़ीरा और इसके अलावा बड़ी इलायची थी दो, साथ में जो है इसके अंदर लौंग थी और साबुत काली मिर्च थी। अच्छा मम्मा के घर में ना जो साबुत गरम मसाले होते हैं वो प्रॉपर डलते हैं मतलब काली मिर्च भी साबुत होती है, इसके अलावा काला ज़ीरा भी होता है जबकि हमारे घर में ऐसा नहीं होता। छोटी अम्मी ने मतलब काला ज़ीरा रखती भी नहीं है और जो साबुत काली मिर्च है वो भी नहीं रखते। हम लोग वो पीस के रखते हैं और डालते ही नहीं है। जब साबुत गरम मसाले में बस दो तीन चीज़ें हैं, बस वही डल जाती हैं। यहाँ पे मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया और इससे पहले मैंने ना इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल दिया। तो बस पेस्ट डालने के बाद और सारे मसाले डालने के बाद मैंने इसकी अच्छे से भुनाई कर ली थी और गोश्त जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा ना तो मैंने इसमें डाल दिया पेस्ट, जो कि मैंने टमाटर और प्याज का बनाया था। प्याज मैंने लाइट ब्राउन की थी, उसके साथ मैंने टमाटर को ब्लेंड कर लिया था। अच्छा ये जो पेस्ट है ना मैंने पानी के बगैर बनाया, इसीलिए आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छा सा थिक सा पेस्ट बना हुआ है और डालते ही ना मुझे ज़्यादा भुनाई की ज़रूरत नहीं पड़ी है, फ़ौरन से जो है ना ये ड्राई सा बन गया वरना ना पहले अगर आप पानी डालोगे ना तो फिर पानी आपको ड्राई करना पड़ेगा, उसके बाद जाके इसकी भुनाई होगी। तो बस थिक सा पेस्ट बनाएंगे तो जल्दी काम हो जाएगा और अच्छी सी ग्रेवी भी बन जाती है उससे। तो बस मैंने यहाँ पे इसकी अच्छे से भुनाई कर ली है और दो तीन हरी मिर्ची डाल के ना इसको अच्छे से मैंने भून लिया है। साथ साथ यहाँ पे मेरी बहन भी लगी हुई थी मेरे साथ किचन में और जो बर्तन शर्तन साथ साथ हो रहे थे ना वो साथ साथ खंगालती जा रही थी, धो रही थी और यहाँ पे थोड़ी सी प्याज भी कट की हुई थी मामा ने ताकि जो है ना वो बन जाए, सैलड बन जाए। तो अभी यहाँ पे ना साथ में जो आलू कट किए थे वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और ये आलू भी मम्मा ने कट करके दिए। तो बस मैंने यहाँ पे सारे इसमें ये डाल दिए हैं और बस इनको हल्का सा स्टर फ्राई करूँगी और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी पानी और पानी बस मैंने अंदाज़े से डाला था जिसमें मतलब आलू और जो गोश्त है ना वो अच्छे से गल जाए, क्योंकि गोश्त की बोटियाँ इतनी बड़ी बड़ी नहीं है कि उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और उतने में आलू ज़्यादा गल जाएंगे। तो मुझे ये डर नहीं था, इसलिए मैंने ना, क्योंकि गोश्त की बोटियाँ छोटी छोटी थी तो मैंने फिर मुनासिब से पानी डाल के आलूओं को भी साथ ही डाल दिया था ताकि दोनों एक साथ ही गल जाएंगे उतने ही टाइम में। तो बस प्रेशर कुकर जो है वो मैंने चढ़ा दिया हुआ था और बस गोश्त वगैरह गल गया था। उसके बाद बस वो रेडी था खाना। और यहाँ पे तब तक उस्मान को भी काफ़ी भूख लग गई थी, तो नाश्ते के बाद, क्योंकि मैंने खाना वगैरह जो है वो फिर नाश्ते के बाद स्टार्ट किया था ना काफ़ी देर बाद, तो इस टाइम पे उस्मान को अच्छी खासी भूख लग जाती है। तो मैंने उसको यहाँ पे थोड़े फ्रूट दे दिए थे और बस अभी अपनी खाला के साथ बैठा हुआ था, तो मैं आ गई थी किचन में। और मैं अभी ना अपने लिए बना रही थी एक फेस पैक जिसमें मैंने ऐड किया था बेसन को और मुल्तानी मिट्टी के अंदर। काफ़ी दिनों के बाद मैं मुल्तानी मिट्टी यूज़ कर रही हूँ अपने फेस पे, वरना मुझे काफ़ी टाइम हो गया है। मैं अक्सर सोचती हूँ कि बाज़ार जाती हूँ, जाके ले लेती हूँ, लेकिन मैं कोई और स्क्रब उठा लाती हूँ और मुल्तानी मिट्टी वहीं की वहीं रह जाती है। तो बस मैंने आज सोचा कि चलो घर पे है तो मैं यूज़ कर लेती हूँ।
और आजकल मौसम ऐसा हुआ है ना कि स्किन पे अपने फेस पे लगाने का कुछ भी दिल नहीं चाहता मेकअप वगैरह तो मतलब लगाने का फ़ायदा भी नहीं होता ना तो फिर बेहतर यही होता है कि कोई ऐसी मतलब ऑर्गेनिक चीज़ यूज़ कर ली जाए ताकि फेस जो है वो थोड़ा सा क्लीन ही लगे। तो बस अभी यहाँ पे मैंने उस्मान को उसके बाद नहला दिया था और फिर वो नहाने के बाद सो गया हुआ था और बस उसको चेंज वगैरह किया था, थोड़ा बहुत उसने फ्रूट वगैरह खाया हुआ था ना तो उसका पेट भी भरा हुआ था तो बस नहाने के फ़ौरन बाद सो गया। और बस फिर खाना शाना खाने के बाद हम लोगों ने बातें शातें की, अपना टाइम वगैरह साथ स्पेंड किया। तो अभी यहाँ पे ना मेरी बहन गूंद रही थी आटा और बस फिर मैंने सोचा कि चलो मैं ये अब तुम लोगों की वीडियो रिकॉर्ड कर लेती क्योंकि मैं तो घर में आके मतलब मम्मा के घर में आके ज़्यादा कोई ऐसा काम तो करनी थी नहीं कि मैं अपनी वीडियो बनाऊँ। तो फिर मैंने सोचा कि जो हो रहा है मैं वही दिखा देती हूँ। तो ये अभी मैं आई थी सामने चची जान के पोर्शन में, हमारा कोई ऐसा सेपरेट पोर्शन नहीं है। अभी आपको ना मेरे साथ साथ उस्मान की भी आवाज़ें आ रही होंगी क्योंकि वो मेरे साथ अभी रूम में बैठा हुआ है और पता नहीं अपनी ही ज़ुबान में क्या बातें कर रहा है। तो ऐसा है कि हमारा पोर्शन एक ही है, बस एक साइड पे हम लोग रहते हैं और एक साइड पे मेरी चाची जान रहती हैं मतलब चाचू की family है। तो बस इस तरह से मतलब लगता ही नहीं कि हम लोग अलग अलग हैं साथ साथ ही रह रहे होते हैं, कभी उधर कभी इधर। तो बस अभी चाची जान जो है वो बना रही थी चाचू के लिए कलेजी और बहुत ही मज़े की लग रही थी। मैंने बाद में टेस्ट भी की थी, बहुत ही अच्छी और सॉफ्ट बनी हुई थी। थोड़ी सी बस उनको बनानी थी चाचू के लिए तो उन्होंने एक फ्राई पैन में बना ली थी। और हम ना जो है मेरी कज़न वो बना रही थी सैलड और यहाँ पर अभी मैं हो गई थी रेडी और अभी मैंने ना अपनी बहन के कपड़े पहने हुए हैं। तो बस फिर हम लोग निकल गए थे बाहर कुछ मार्ट पे गए थे कुछ थोड़ा बहुत सामान लेने के लिए, खाने पीने की चीज़ें मतलब और घर में कोई ब्रेड अंडे वगैरह चाहिए थे तो वो लेने चले गए थे। और उस्मान जो है वो इतना एक्साइटेड हो रहा था ना मतलब इन सब चीज़ों को देख के शायद ये सब चीज़ें उसी के लिए हैं। और बस चीज़ें वगैरह लाने के बाद मैं बैठ गई थी अपनी मम्मा के साथ और फिर हम लोगों ने मिल के ड्रामा देखा। ये ड्रामा जो है ना मैंने बहुत स्टार्ट में देखा था जब ये नया नया आया था एक दो एपिसोड तो मुझे थोड़ा अच्छा लगा था, लेकिन फिर मैंने छोड़ दिया देखना। बस मैं मतलब अब ड्रामों का उतना शौक़ नहीं रहा, वरना कोई बहुत ही अच्छा लगे तो देख भी लेती हूँ जिसकी स्टोरी बहुत अच्छी लगे, लेकिन कुछ ज़्यादा अब ड्रामे देखे नहीं जाते, मैं ज़्यादातर व्लॉग्स ही देख लेती हूँ। तो फिर लेकिन मामा घर आई थी तो फिर मैंने मामा के साथ ड्रामा देखा और वैसे भी इसका बस ये लास्ट ही कोई एपिसोड चल रहा था, सेकंड लास्ट एपिसोड थी ये। तो आई होप कि आप लोगों ने भी देखा होगा और जिस जिसने देखा है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस शोर को थोड़ा सा इग्नोर कर दीजिएगा। उस्मान मेरे साथ बैठा हुआ था ना, टॉयज़ के साथ खेल रहा है तो आ, बस उसी का ही शोर था थोड़ा बहुत। और अभी अच्छा खैर मैं यहाँ पे कर रही थी नूडल्स वगैरह हम लोग खा रहे थे। मुझे नूडल्स बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरे पास अक्सर घर पे भी होते हैं नूडल्स और मुझे जब कुछ नहीं समझ आता या कुछ अच्छा नहीं लगता, दिल नहीं चाह रहा हो ना खाने को, तो मैं यही बना लेती हूँ। और अभी भी मेरी बहन ने मुझे यही बना के दिए थे, बाकी सब भी मेरी कज़न्स वगैरह बैठी हुई थी, कोई नूडल्स खा रहा था, कोई कुछ खा रहा था। तो बस ये हमारा रात को एक किस्म का खाना हो गया था। और फिर ये भी नेक्स्ट डे है और सुबह के टाइम मैं अपनी करी थी पैकिंग क्योंकि रात में मुझे जाना था हस्बैंड के साथ घर और हस्बैंड ने मुझे रात को लेने के लिए आना था, काफ़ी मतलब कोई आठ नौ बजे लेने आए थे। तो मैंने सोचा कि अभी ना पैक पैक वगैरह कर लेती हूँ, सामान वगैरह जितना भी मेरा इधर उधर रखा हुआ था छोटी मोटी चीज़ें थी फ्रिज में, कुछ खाने पीने का सामान उस्मान का रख दिया था मैंने, उसकी सैंडल्स वगैरह और इस तरह से उसके लोशन और जो भी ब्रश वगैरह बाहर चीज़ें जो ज़रूरत की थी वो मैंने रखी हुई थी। तो फिर बस अभी बैठ रही थी और मतलब लाई में एक बैग थी और सेट मेरे कितने हो गए थे, तीन चार हो गए थे और बस ऐसे ही होता है हमेशा। तो बस अभी मैं ये सब इकट्ठा कर रही थी, समेट के मैंने बैग रख दिए थे ताकि मुझे बाद में जो है ना भाग दौड़ ना करनी पड़े। अच्छा अभी यहाँ पे मेरी बहन जो है वो किचन में लगी हुई थी, कुछ मैक्रोनी वगैरह मतलब बना रही थी और क्योंकि हस्बैंड ने आना है रात को और तो बस उन्हीं के लिए यहाँ पे भी खाना शाना बन रहा है। तो प्रेशर कुकर में मम्मा ने चढ़ाया हुआ था दाल गोश्त जो कि बन चुका था अभी। तो फिर मेरी बहन आ गई थी किचन में तो मैंने सोचा कि चलो मैं तुम्हारे साथ ना आ, मतलब थोड़ी रिकॉर्ड कर लेती हूँ मैक्रोनी की रेसिपी कि तुम आज तुम कैसे बनाती हो। तो हालांकि जब शादी से पहले मैं बनाया करती थी ना तो मतलब सब शौक़ से ही खाते थे, लेकिन मुझे याद है मैं मिर्चें बहुत तेज़ कर दिया करती थी। हालांकि मैं बहुत कोशिश करती थी करती थी कि मतलब मैं स्पाइसेस कम डालूँ, लेकिन पता नहीं क्यों ज़्यादा हो जाते थे। शायद मुझे तब फ़िक्र नहीं थी होती कि किसने खाना है क्या नहीं खाना, और अपने होती है ना कि मतलब हमें इतना मतलब आ, मतलब हमें डर नहीं होता किसी चीज़ का, हम बड़े आराम से बेझिझक होके हर चीज़ डाल रहे होते हैं अपने अकॉर्डिंगली। लेकिन बाद में बहन भाइयों नहीं खाना उन्होंने क्या कहना है, लेकिन बस मजबूर होकर सब खा लिया करते थे मिर्चों से भरी हुई मैक्रोनी, मुझे याद है अभी तक। और अब जब मैं अपने ससुराल में बनाती हूँ तो बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होता और मैं इतना डर डर के हर चीज़ डालती हूँ कि कहीं कोई चीज़ ज़्यादा ना हो जाए, नमक मिर्च मसाले वगैरह। तो लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सब अच्छा ही बन जाता है। लेकिन बस ये है कि आप वही बात है कि अपने घर में आप जैसे मर्ज़ी बनाते हो, लेकिन कहीं कहीं पे कुछ ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे आपको बहुत ही एहतियात करके हर चीज़ को देख के फिर चलना पड़ता है। तो बस खैर अभी यहाँ पे बहन ने क्या किया था, ऑयल में जो है पहले चिकन उसने बॉयल कर लिया हुआ था पहले का, तो उसने वो यूज़ कर लिया, श्रेडेड चिकन था और उसके साथ उसने वेजिटेबल्स ले ली थी। आप कोई भी वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हो। उसको हल्का सा सौते किया, फिर उसमें ही डाल दिया सॉस, और सॉस उसने ना मिक्स किए थे जिसमें था चिली गार्लिक सॉस, इसके अलावा बारबेक्यू सॉस था, केचप था और थोड़ा सा मायोनीज़ था, और चिली सॉस, सोया सॉस और विनेगर उसने इसमें भी डाल दिया था, वो भी डाल दिया था साथ में। और बस मैक्रोनी डाल के नमक और काली मिर्च और थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च भी उसने डाली थी और बस मज़ेदार सी मैक्रोनी रेडी हो गई है। अच्छा थोड़ा सा ना उसने चिकन जो है ना स्टॉक भी रखा हुआ था, उसने वो भी डाला था। तो बस अभी यहाँ पे दाल गोश्त भी जो है वो रेडी हो गया हुआ है। हालांकि मैंने तो आज कुछ भी नहीं किया, लेकिन ना मम्मा ने बस ये दाल गोश्त जो है ना वो प्रेशर कुकर में चढ़ाया हुआ था, तो वो कहती कि एक दफ़ा चेक कर लो खोल के, तो मैंने सोचा चलो इसकी फ़िनिशिंग मैं कर देती हूँ। तो बस फिर मैंने एंड पे धनिया और हरी मिर्चें डाल के इसको बस गार्निश कर दिया था। और मैं भी मम्मा से ना पूछती कि मम्मा काफ़ी ज़्यादा मुझे ना पतला लग रहा है तो मैं इसको और पका लूँ, तो वो मुझे ये कहती कि साथ में चावल हैं तो फिर थोड़ी पतली दाल ही अच्छी लगती है। और सच में जो गर्मी है ना उसमें दाल जो चावल है ना, दाल चावल वो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है गर्मियों में खाना और रोटी खाने को तो बिल्कुल दिल नहीं चाहता। ऊपर से मैंने थोड़ा सा डाल दिया था इसमें गरम मसाला और बहुत ही मज़े का दाल गोश्त रेडी हो गया था। साथ में बहन ने जो है वो चावल वगैरह बॉईल कर लिए हुए थे और साथ में जो है वो सैलड वगैरह रेडी किया हुआ था और आलू चिकन के जो है ना कटलेट्स ही बनाए हुए थे, वो भी बहुत ही मज़े के बने हुए थे। तो बस यहीं तक का था मेरा आज का vlog. अभी यहाँ पे हम लोगों ने खाना शाना खाया था, हस्बैंड आ चुके थे तो हम लोगों ने खाना लगा दिया था। तो बस vlog पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजिएगा और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को ज़रूर subscribe कर दीजिएगा। आपसे मिलूँगी इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।